हेलो फ्रेंट्स नमस्कार मैं डॉक्टर मनीश काक, कंसल्टन गैस्ट्रेंट्रोलजिस्ट और लिवर स्पेशिलिस्ट मनीपाल हॉस्पिटल गाजयबाग आज कल कई लोग मेरे से पूछ रहे हैं और कई बार यह क्वेश्टन आता है कि डाग साफ फाइबरो स्कैन चीज क्या है यह फाइबरो स्कैन टेस्ट क्या होता है इससे क्या फायदा होता और किसको करना चाहिए तो फ्रेंट जी जो फाइब्रो स्कैन है ये एक ऐसा टेस्ट है जो लिवर की फंक्शिनिंग लिवर के हेल्थ के लिए जाता है ये एक बेसिक सा सिंपल सा प्रोसीजर है जैसे लाइक अल्टरसाउंड एक मशीन आती है जिसको फाइब्रो स्कैन मशीन बोलते हैं वो लिवर क तो वो यह चीज़े लिवर को देरे दरे डेमेज करती है और इससे क्या होता है लिवर हमारा स्टिफ होता है और अगर यह प्रॉब्लम ऐसे चलता रहा इसका ट्रीटमेट नहीं हुआ यह किसी ने अलकोहल पीना बंद नहीं किया तो यह आगे जाके सिरोसिस अफ लिवर बन यह ऐसी प्रॉब्लम है जो वापस नॉर्मल नहीं हो सकता लेकिन जो रुटीन टेस्ट है हमारे बलग टेस्ट है या अल्टरसाउंड है जो लेबारिटरी के टेस्ट है लेफ्री टेस्ट है वो इस बीमारी को तब तक नहीं पकड़ पाते जब तक हमारा लिवर में सिरोसि पानी बर जाएगा फून की उल्टी आएगी वो तो आ जाता है रिपोर्ट में भी आता है डॉक्र भी देखे बताता है या अल्टरसमें भी आता है लेकिन उससे पहले लिवर में फाइब्रोसिस तो नी चर रहा फाइब्रोसिस मतलब लिवर में एफ-0, F1, F2, F3 ये चार रहा है या अर्ली सिरोसिस में हो रहा है तो ऐसे व्यक्ति को फाइदा ये होगा कि वह अपना ट्रीटमेंट कर सकता है बाइचांस कई बार हम फाइब्रोसिस करके यह पगड़ लेतें के लिवर जी F4 फाइब्रोसिस में हो गया है फिर उसके बलद टेस्ट करते हैं तो उस तो माइ फ्रेंट्स फाइब्रोस्केन आज के दिन में बहुत इंपॉर्टन टेस्ट एक लिवर का बन गया है तो किसी को भी अगर है वाइरल ही पिटाइटिस बी या सी है फैटी लिवर है एलकोहल ज्यादा पी रहे हैं और बीस है बॉड़ी वेट ज्यादा है या डियाबि आपरोस्केन का टेस्ट हम रिकमेंड करना चाहेंगे और दिस इस आल थैंक यू वर्यमच नमस्कार